तो आपका हाथ चलेगा और सबसे इंपोर्टन चीज है कि गैस का निकलना बंद होना जरूरी है जब तक कि गैस का निकलना बंद नहीं होगा तब तक आग नहीं पुझे रही अभी जब आग लगे कि तो हो सकता है यह सीधा आग निकले या फिर हो सकता है इस दिसा में निकल हो सकता है कि यह रिगुलेटर को बंद कर सकते हो लेकिन अगर इस पूरे के पूरे रिगुलेटर में रिसाव हो रहा है और आग पूरी सीडी दिसा में चल रही है तो आप इसको बंद नहीं कर पाऊगे उस केस में आपने का करना है है आपका आप सिंपल तरह बाहर की तरफ नहीं रहे दो हाथ है वह अंदर की दर रहे और अंदर की दरब लेकरके आपने सीपल से इसको यह कर देना है यह आपका आग बुझ गया अभी आपका आग बुझा है रेगुलेटर बंद नहीं हुआ है अभी आपने इसका रेगुलेटर भी यहां से बंद कर देना है ठीक है यह आपकी लपी जी से सुरक्षाप की हो गई एक बार और इसको दोराते हैं ठीक है ठीक है यह आपकी आग लगी हूई है दोनों तिसामें बाइस पहला करें और अगर संहुए पूरे पूरे रिगुलेटर में अगर आपके आग लंग रही है यहांन से रिचा उँख हो रहा है तो यह आघ सीधी निगल रही है हुए थो आपने छिप ध्यान यह देना है कि पाने में गिला करने के बाद आपने ये ध्याय धेड़ना ओर चाणा नहीद हम चाहिए और अंदर कि तरफ धुर्फ टख लेए और आ बाहुने के बाद इसका एक भलब लब, और बंदक करने के बाद के बाद भी आपका गैस का रिसावबंद नहीं हो रहा है तो आप इसको उठा करके किसी खुले जगह में डाल दीजिए पहला चीज और दूसरा अगर आपका रिगुलेटर है ठीक था काम कर रहा है तो आप जब बुच जाए उसके बाद आप इसका यहां से रिगुलेटर कपड़े के ऊ उपर सही आप आराम से बंद कर दीजिए ठीक है आपका डर कम हुआ है कोई है सबसे बड़ी बात है कि आपका दिल का डर कम होना चाहिए ठीक है